पसंद अपनी अपनी होती है, किसी को हरियाली वाली Location बहुत पसंद आती है तो किसी को बर्फ़ वाली Location जन्नत लगती है। तो इस वीडियो में आपको हम निराश नहीं करेंगे, हरियाली और बर्फ़ वाली यानी स्नो वाली सब कुछ इस वीडियो में झरने दिखाएंगे, हरियाली दिखाएंगे, स्नो कैप माउंटेन दिखाएंगे और कैंपिंग दिखाएंगे, ट्रैकिंग दिखाएंगे और बहुत ही शांत Location आपको लिए चलेंगे। और इस वीडियो को मैं वादा करता हूँ, यदि आपने पूरा देख लिया, मैंने एक कमी रखी है, वो कमी आपको बतानी है, और मैं वादा करता हूँ कि इस वीडियो को आप पूरा देख लिया तो निश्चित रूप से इस Location पर आप आना पसंद करेंगे। और पहले वीडियो पूरा देखिएगा, बाद में कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और अब हम बात करें, ये लगभग पंद्रह दिन का ट्रैक था और इसके अंदर लगभग सदस्य दस बारह सदस्य रवाना हुए थे और उसके बाद ये फाइनल डेस्टिनेशन तक पांच सदस्य पहुंचे, केवल पांच सदस्य पहुंचे। बाकी की क्योंकि ये कई डिफ़िकल्टी लेवल का ट्रैक था और ये एडवांस ट्रैक था, हम छोटे ट्रैक्स बड़े ट्रैक सभी ट्रैक करवाते हैं, नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो ऐसी जो लस ग्रीन जो हरियाली है वो आप यहाँ ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क जो Kullu Manali के नज़दीक है वहाँ देख पाएंगे। ट्रैक करके जाना पड़ेगा और कोई रास्ता नहीं है, ट्रैकिंग के अलावा कोई रास्ता नहीं है। हाइकिंग कैंपिंग सब यहाँ अवेलेबल है। और नज़ारे जैसे जैसे आगे बढ़ोगे तो नज़ारे इस प्रकार होते जाएंगे। इस ट्रैक की जो शुरुआत है सेंज वैली के जो निवली विलेज है, निवली, वहाँ से हुई और आगे निहारनी टनल, जो मैंने भूत वाली टनल इस वीडियो के पहले अपलोड किया है, देखना चाहें तो देख सकते हैं। फेसबुक पर उसका अच्छा रिस्पॉन्स रहा, वहाँ भी इसी नाम से फॉलो कर सकते हैं। और साकटी, होमखणी, ढेला, सुपाकोणी, रखुंडी टॉप होते हुए तीर्थन वैली हम पहुंचेंगे ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क को पार करते हुए। तो ये एक अलग ट्रैक है। और उससे आगे हम पहुंचे थे पंचकुंड, भीम डवारी और श्रीखंड महादेव। शायद ये हमारी टीम है वो सबसे पहले पहुंची थी। श्रीखंड महादेव की बात करें तो ये जब स्टार्ट यात्रा हुआ था, मैं बात कर रहा हूँ छः छः जुलाई को ट्रेन टीम वापस आ गई थी। तो इतना वो जो स्टार्टिंग के अंदर जो श्रीखंड महादेव का वीडियो है वो आगे भी मैं दिखाऊंगा। यदि आपकी डिमांड आती है तो पूरा वीडियो यहाँ प्रस्तुत कर दिया जाएगा दोनों जगह। तो पहाड़ों की ये विशेषता रही है, जैसे जैसे हम ऊंचाई प्राप्त करते हैं तो दुनिया का आडंबर कम होता जाता है, हम एकात्म आध्यात्म की ओर अग्रसर होते हैं और प्रकृति और भक्ति का एक जो सम्मिश्रण है वो यहाँ देखने को मिलता है। और यदि आपको एकांत पसंद है, दुनिया की भीड़ भाड़ से आप परेशान हो चुके हो, तो आप ऐसे ट्रैक कर सकते हो जो हमारे टीम मेंबर समय समय पर आयोजित कराती है। उनके नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बहुत ही प्यारा ट्रैक है और यदि आप करना चाहें तो थोड़ा सा यदि अनुभव नहीं है तो आप वन डे हाइक कर सकते हैं। बहुत सारे ऑप्शन हमारे टीम मेंबर अवेलेबल कराते हैं। तो ये ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क का बहुत सुंदर जो ढेला, ये ढेला के नज़ारे हैं। कहीं अलग अलग Location के आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो यदि आप यहाँ का एक्सपीरियंस रखते हो। अलग अलग Location के वीडियो हमारे टीम मेंबर के द्वारा शूट किए हुए हैं। इस ट्रैक की बात करें तो 23 जून को यह प्रारंभ हुआ था और पाँच छः जून को वापस हम आ गए थे। और ये डिफ़िकल्ट लेवल थोड़ा सा हार्ड था और इसके अंदर हिमा ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क पार करते हुए हम श्रीखंड महादेव हमारी टीम पहुंची थी और कैंपिंग और पूरी इक्विपमेंट के साथ यहाँ की ट्रैकिंग की थी और बहुत सारी अच्छी अच्छी Location का दीदार हुआ। और ये है आप श्रीखंड महादेव की कैंपिंग का नज़ारा। यदि आप पूरा वीडियो चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कीजिएगा, मैं आपको पूरा video great Himalayan national park का और साथ में श्रीखंड महादेव का ये पहला वीडियो। बर्फ़ आपको बता रही है कि यहाँ से कोई गुजरा नहीं है और बहुत ज़्यादा बर्फ़ थी उस समय, तो हमारे टीम मेंबर ने यहाँ ट्रैकिंग कैंपिंग की। वीडियो अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और फॉलो ज़रूर कीजिए।